शनि को पता नहीं क्या हो गया, अब हर घर पैसा पहुंचाना चाहते हैं, कभी बड़े खुलासे करते हैं, क्योंकि इनका जो मित्र है सम मित्र गुरु, वो भी वक्री है, शनि भी वक्री है, और अब 23 अक्टूबर से जैसे ही मार्गी हो जाएंगे तो एकदम खुल जाएंगे, कहेंगे भाई अब तो मैं बस खुल के फल दूंगा ज़बरदस्त। क्योंकि जब उल्टी चाल चलती है तो चाल टूटती है, और जब सीधी चाल होती है तो फिर आनंद ही आनंद आता है, काम करने में भी मज़ा आता है। इसलिए यहाँ पर तीन ग्रहों पर एक बड़ा खुलासा करेंगे और अब बोलेंगे कि भाई मैं अब मैं मार्गी हो रहा हूँ, अब मैं अपनी फुल चलाऊंगा, अब मैं दूसरे की नहीं चलने दूंगा, अब मैं अपने हिसाब से काम करूंगा। तो यहाँ पर एक प्रकार से कहा जा सकता है कि आपकी जो अब ग्रह गति है वो 23 अक्टूबर के बाद से बहुत पॉजिटिव हो रही है और गुरु का और शनि का सहयोग मिलेगा 17 जनवरी तक विशेष रूप से, क्योंकि मकर राशि में स्वयं शनि महाराज स्वयं ग्रही होकर के बैठे हैं और 17 जनवरी को इनका राशि परिवर्तन हो जाएगा कुंभ के अंदर, फिर चले जाएंगे कुंभ में। तो दोस्तों आइए आज के सबसे पहले विचार के बारे में ही एक चर्चा कर लेते हैं। जीवन, जीवन के बारे में ही आज थोड़ी सी चर्चा करूंगा। जीवन के अनुभव सर्वोपरि हैं। जिस प्रकार एरोप्लेन उड़ाने के सिद्धांत को पढ़कर कोई भी वैज्ञानिक हवाई जहाज नहीं उड़ा सकता और किताब पढ़कर कोई डॉक्टर ऑपरेशन नहीं कर सकता, ठीक इसी प्रकार संस्कृत के श्लोकों को रटने वाला वेद शास्त्री वेदों के ज्ञान को मर्म में नहीं जान सकता है और पुस्तक से पढ़े हुए योग सिद्धांतों को जानकर कोई योगी नहीं बन सकता। इससे क्या पता चलता है, इस बात का सार क्या निकलता है? यह कि आप इन किताबों को पढ़ करके कुछ नहीं हो पाएगा काम, इनसे सिद्धांतों को सीख सकते हो, पर जब धरातल पर उतरोगे, जब जमीन पर पैर रखोगे, जब प्रैक्टिकल दुनिया को देखोगे, प्रैक्टिकल अनुभव लोगे, तभी आप आगे अच्छे वक्ता बन पाओगे, अच्छे परिपक्व होकर के अपने पुरुषार्थ का निर्माण कर पाओगे। यथार्थ सत्य है। ये हवाई जहाज किताबों में पढ़ लोगे कैसे उड़ता है। अभी मैं यात्राएं करता हूं तो खाली आप पढ़ने से नहीं कर सकते, जब तक आप खुद उसमें बैठ करके उसको उड़ाओगे नहीं तब तक आपको अनुभव नहीं आएगा। तो मित्रों, अनुभव ही जीवन है, अनुभव ही आपके विचारों को भी शांत करता है। शनि महाराज किन राशियों पर खुलासा करेंगे, आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। आपसे निवेदन करता हूं, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, नोटिफिकेशन के बार को दबाएं ताकि तुरंत और जल्दी आप तक सारी सूचना पहुंच सके। 23 अक्टूबर को जैसे ही शनि महाराज वक्री चाल छोड़ के मार्गी गति से फल देना शुरू करेंगे तो सबसे पहले तो आपकी जॉब पर जो समस्या चल रही थी, जॉब पर जो खतरा खतरा बना हुआ था उसको टाल देंगे। अब ये तो गुड न्यूज़ हो गई।
बहुत बेहतरीन गुड न्यूज़ हो गई, क्योंकि शनि अब कहेंगे कि मैं तीसरी दृष्टि से तो मित्र सगे संबंधियों को देख रहा हूं, तो इन पर एक बड़ा खुलासा कर देंगे। इनको एहसास कराएंगे कि जो आपने मेरे साथ चीटिंग करी, जो आपने मेरे साथ धोखा किया, अब उस धोखे का मैं आपसे बदला लूंगा। तो यहाँ पर दोस्तों को, दुश्मनों को, गुप्त शत्रुओं को दबाने का काम करेंगे। इसके अलावा इनको वो बातें पता चलेंगी, यानी कि आपको वो बातें पता चलेंगी जो आपको पता नहीं थी कि आपके पीठ पीछे ऐसा हो रहा है। 23 अक्टूबर के बाद ऐसा फल भी यहाँ पर शनि के द्वारा प्राप्त होगा। शनि महाराज उच्च की दृष्टि, जी हाँ, तुला राशि पर डालेंगे, कर्म भाव पर डालेंगे, तो यहाँ पर कैरियर के उत्थान के लिए अच्छे हो जाएंगे, कार्य सिद्धि के लिए अच्छे हो जाएंगे। कहेंगे कि भाई अब मैं पूरा खुल करके फल दूंगा, अब मैं आपका जॉब और ट्रांसफ़र प्रमोशन करा दूंगा। कई बार ऐसा होता है हमने कार्य के लिए अप्लाई किया होता है, लंबित हुए, लंबित हो रहा है, लंबित हो रहा है, बस पेंडिंग होता जा रहा है पर काम नहीं बन पा रहा। अब जो ग्रह स्थिति आ रही है वो इस प्रकार की आएगी कि आपका काम सिद्ध करा देगी, कार्य की सिद्धि करा देगी। यह शत प्रतिशत मैं आपको अपनी वाणी के माध्यम से कह देना चाहता हूँ। दोस्तों 23 अक्टूबर से और पूरा 17 जनवरी तक शनि महाराज आपकी राशि के अंदर रहेंगे, स्थान बली होकर के रहेंगे और यहाँ पर एक शश राजयोग बना करके रहेंगे। अब इस राजयोग का फल कैसे लेना है आपको प्लान करना है, क्योंकि कोई ग्रह अगर उल्टा चलता है तो वो फल कम देता है और जब वही ग्रह सीधा चलता है तो ज़्यादा देता है। तो यहाँ आप सीधी गति से जब शनि आगे बढ़ेंगे तो आपको फल ज़्यादा अच्छा दे देंगे और आपके कार्य की सिद्धि का काम करेंगे। इतना ही नहीं, आपके दाम्पत्य जीवन में जो कलह चल रही थी, जो कलेश चल रहे थे, जिसके कारण आप बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे, आपको ऐसा लग रहा था कि बस अब मेरे को बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा है कि मैं अलग हो जाऊं, सेपरेश सेपरेशन वाला योग चल रहा था, उसको दूर करेंगे। ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ, क्योंकि शनि जब दृष्टि डालेंगे पत्नी के घर पर और मार्गीय दृष्टि डालेंगे तो एक कलह को कम करने की भूमिका में आ जाएंगे। अभी तो वक्री राहु का भी केंद्रीय प्रभाव आपके दाम्पत्य जीवन पर पड़ रहा है, अभी वक्री शनि का भी एक सप्तम दृष्टि का प्रभाव आपके दाम्पत्य जीवन पर पड़ रहा है। तो ऐसी स्थिति में ये तो दोनों नुकसान की भूमिका में है, फिर ये शनि ठीक हो जाएंगे। 23 नवंबर से गुरु भी ठीक हो जाएंगे, तो गुरु की जो दृष्टि रहेगी वो आपके लव पार्टनर के लिए अच्छी है, आपके दाम्पत्य जीवन के लिए अच्छी है, आपकी दैनिक इनकम के लिए अच्छी है और साथ में आपके पुलिस केस मुकदमे इत्यादि से मुक्ति दिलाने के लिए अच्छी है। ये सब परिस्थितियाँ आपकी राशि में बनेंगी, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। इसके अलावा कुछ विशेष हिदायत हैं, उनको भी सुन लीजिए। और वो ये रहेंगे कि जैसे ही शुक्र ग्रह नीच के होंगे दिनांक 24 सितंबर से, पर ये डेट से पहले का खंड है क्योंकि हम बात कर रहे हैं 23 अक्टूबर की और वीडियो में, पर शुक्र नीच हो जाएंगे क्योंकि वीडियो तो बहुत पहले ही रिलीज़ हो गई है। तो आप थोड़ा हिदायत बरतना और वो समय रहेगा 24 सितंबर से लेकर के और विशेष रूप से एक महीने तक। इस दौरान आपके लिए शुक्र महाराज भाग्य स्थान में नीच के होंगे, तो स्त्री पक्ष से हानि हो सकती है, थोड़ा केयरफुली रहिए। जो लोग ग्लैमर इंडस्ट्री में हैं उनको थोड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है, परंतु ठीक 17 अक्टूबर के आसपास आपकी जो ग्रहों की पावर है वो एक बार पुनः बढ़ जाएगी। 20 अक्टूबर के बाद से शुक्रदेव और ज़्यादा पावरफुल हो जाएंगे, तो शनि के मार्गी होने का समय होगा और उसी समय के आसपास शुक्र ग्रह का एक मालव्य राजयोग बनेगा और साथ में शुक्र का एक केंद्र त्रिकोण राजयोग बनेगा। तो आप ऐसे समझ लीजिए कि डबल डबल राजयोग आपके केंद्र में होंगे और शनि को और ज़्यादा ताकत मिल जाएगी ड्यू टू शुक्र, क्योंकि शुक्र शनि के मित्र हैं और मार्गी गति से जब शनि फल देंगे और ऐसे टाइम में शुक्र भी राजयोग बना देंगे। इसके अलावा मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि दोस्तों, अगर आप कोई व्यापार के दृष्टिकोण से नया कार्य करने की योजना बना रहे हैं, सोच रहे हैं, तो उसके लिए आप थोड़ा सा और अभी रुकिए और ये आपको रुकना है लगभग 15 अक्टूबर तक। उसके बाद आप किसी नए कार्य की योजना बना सकते हैं, ये मैं आपसे कहना चाहूँगा। आप पर शनि की साढ़े साती का भी प्रभाव चल रहा है और आपका शनि अभी वक्री भी चल रहा है, इस वजह से विलंबकारी परिस्थितियां हो रही हैं। थोड़ा सा धैर्य और बना के रखिए। स्वास्थ्य की यदि मैं बात करूं तो स्वास्थ्य में निश्चित तौर से लाभ मिलेगा। जो पीड़ाएं चल रही थी, क्रॉनिक बीमारी, कैंसर कारक बीमारी, टीबी की, छाती की, आंतों की अगर कोई समस्या चल रही थी तो उससे अब आपको रिलीफ मिलना प्रारंभ होगा। ये मैं आपको शत प्रतिशत कहना चाहता हूँ, इसमें किसी प्रकार का कोई दो मत नहीं है। अब इन सब बातों का फॉलो करना आपके लिए पॉजिटिव परिस्थितियों का निर्माण हो रहा है। दोस्तों, आपसे ज़्यादा चाहता हूँ, आप भी Kundli बनवाने दिखाने के लिए संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।